हेलो, आज के इस वीडियो में मैं आपको India से Bangladesh और Bangladesh में चौदह दिन रुक के Saudi Arabia कैसे जाएं उसके बारे में डिटेल सा प्रोसेस बताऊंगा। और कई बार आप लोग मुझसे पूछते हैं कि Bangladesh से कोई गया है या नहीं गया है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको जो भाई गया है पिछले हफ्ते Bangladesh होते हुए Saudi Arabia आया है तो उनका डॉक्यूमेंट भी आप लोगों को दिखाऊंगा। क्योंकि कई बार लोग मुझे डॉक्यूमेंट शेयर नहीं करते, लेकिन इन्होंने इन्होंने एक डिटेल सा ईमेल लिखा है जो आप देख रहे हैं मेरे स्क्रीन में। ये डिटेल सा ईमेल लिखा है और स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया है और डॉक्यूमेंट भी शेयर कर रहा है अपना, ताकि मैं आप लोगों के साथ ये सारे डिटेल शेयर कर पाऊँ। इससे पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं आप लोगों के लिए अलग अलग कंट्री के। तो अगर आप India में हैं और Saudi Arabia आने का इंतज़ार कर रहे हैं तो जल्द से जल्द प्लान कर लीजिए और कोई भी एक कंट्री पकड़ लीजिए और उनका प्रोसेस देखिए, इसके बाद अपना प्रोसेस स्टार्ट कीजिएगा। अगर तीन चार कंट्री का प्रोसेस अगर आप हाथ में पकड़ के रखेंगे तो किसी से भी travel नहीं कर पाएंगे। और ये बात सही है कि थोड़ा सा आपको रिस्क अपने से भी लेना पड़ेगा, कैलकुलेटेड रिस्क लेना ही पड़ेगा। ओके, वीडियो को अच्छे से देखिए, स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसेस बता रहा हूँ उसे समझिए। अगर आप स्किप करेंगे तो आपको आधा अधूरा इन्फॉर्मेशन मिलेगा, जिससे आपको भी फ़ायदा नहीं होगा, मुझे भी फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि मैं इतना मेहनत से बना रहा हूँ इसलिए कि आप समझे उस चीज़ को। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आपको क्विकली डिटेल दे देता हूँ, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिचुएशन के हिसाब से नहीं बताऊंगा, जो इन्होंने यहाँ पे लिखा है वही मैं आपको बताऊंगा। इस वीडियो में क्या-क्या बताने वाला हूँ, डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताऊंगा, कोविड टेस्ट और उसके रिक्वायरमेंट्स के बारे में बताऊंगा, Hotel बुकिंग के बारे में बताऊंगा, फ़्लाइट्स के बारे में बताऊंगा, वो सारे डिटेल बताऊंगा जो आपको जानना जरूरी है। पहली बात, पासपोर्ट। ओके, सबसे पहला चीज़ ज़रूरी क्या होता है जब भी हम कहीं जाने का प्लान करते हैं, भाई शुरुआत कहाँ से करें। ओके, क्योंकि कई बार हमें सोचता है कि भाई जाना है, बहुत कॉम्प्लेक्स सिचुएशन होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। शुरुआत कहाँ से करें? आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, छः महीने का validity with two blank pages, two खाली पेजेस। ओके, अगर आप Bangladesh के थ्रू प्लान कर रहे हैं तो आपको Bangladesh का Visa लेना पड़ेगा। Bangladesh का टूरिस्ट या विजिट Visa बंद है, आपको बिजनेस Visa लेना पड़ेगा जो कि सबको मिल जाता है। बिजनेस Visa आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं, किसी एजेंट के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अगर अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत सारा डॉक्यूमेंट्स वो, सबमिट करना पड़ेगा जो कि हमारे पास नहीं होता है, जैसे कि कंपनी का इन्विटेशन लेटर और भी बहुत सारे चीज़ें। ठीक है, तो मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आपको एजेंट के थ्रू जा, एजेंट के पास जाइए, वो आपको Visa अप्लाई कर देगा। सिर्फ Visa के लिए आप उनके पास जा सकते हैं, वो आपको Visa अप्लाई करके दे देंगे। जो भाई travel करा है पिछले हफ्ता, उन्होंने एक एजेंसी का विजिटिंग कार्ड मेरे साथ शेयर करा है, मैं डिस्क्रिप्शन में उनका डिटेल लिख दूंगा, आप उनको कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। बस ये रिकमेंडेशन है मेरे तरफ से, है ना। रिकमेंडेशन भी गलत वर्ड हो गया, सजेशन है, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, मैं इनको नहीं जानता हूँ। ओके, ठीक है, तो आपको अगर Visa अप्लाई करना है, बिजनेस Visa, तो आपको क्या-क्या आपके पास होना ज़रूरी है। आपके पास में दो passport size photograph with white background और फोटोकॉपी, आधार कार्ड का फोटोकॉपी, बस ये दो चीज़ और आपका ओरिजिनल पासपोर्ट, तीन चीज़। ये तीन चीज़ आपको एजेंसी को देना है और वो आपका Visa आठ से दस दिन, ओके, मान लीजिए दस से बारह दिन भी हो सकता है कोविड की वजह से, आपको लगा के दे देगा। और ये Visa ई Visa नहीं होगा, ये पासपोर्ट में पेस्ट किया गया Visa होगा। कई Visa मैंने देखा है Bangladesh का, जो दो महीना पहले travel कर रहे थे, हाथ से लिखा हुआ Visa भी था। तो जैसा भी होगा आपके पासपोर्ट में वो स्टिकर चिपका हुआ होगा, ओके। और ये Visa का कॉस्ट कितना है? ये Visa का कॉस्ट ढाई हज़ार रुपये है बस। जो एजेंसी से उन्होंने करवाया था वो ढाई हज़ार रुपये उनसे लिया है, ठीक है, ढाई हज़ार रुपये, ओके। अब आपने Visa आपके पास आ गया, जब Visa आ जाएगा आपके पास तब आप अपना flight tickets करवाइएगा। कहाँ से? India से Dhaka का, India से Bangladesh का, ओके, Dhaka जो कैपिटल है, आप Dhaka ही जाइएगा। तो आपको flight tickets जो है, अगर आप कोलकाता या इस साइड से करवाते हैं तो सस्ता पड़ेगा, अगर आप नॉर्थ साइड से कराते हैं थोड़ा महंगा पड़ेगा। ये भाई जो है जिनका मैं बारे में बात कर रहा हूँ वो सात मार्च को गए थे कोलकाता से Bangladesh Dhaka, ओके, कोलकाता से ही गए थे, तो उनको पड़ा था सात हज़ार रुपये, ओके, उनको पड़ा था सात हज़ार रुपये India से Bangladesh का flight ticket. आपके पास Visa हो गया, आपके पास flight ticket हो गया। जब आपके पास flight ticket हो गया तो आपके पास एक travel डेट होगा कि किस दिन आप travel करेंगे। तो जिस दिन आप travel कर रहे हैं उसके 72 आवर्स के अंदर आपको कोविड टेस्ट करवाना पड़ेगा। कोई भी ICMR approved lab से करवा लीजिएगा। जो ये भाई है ये कोलकाता में कोई SRL diagnostic है वहाँ से करवाए थे, जिनका इनको नौ सौ पचास रुपये फीस लगा था। तो आप India के कहीं में भी है तो आप देख लीजिए ICMR approved lab, okay, और वहाँ से अपने हिसाब से सिलेक्ट कीजिए अप्रूव्ड लैब और टेस्ट करवा लीजिए विद इन 72 आवर्स आपके flight डिपार्चर के। Visa है आपके पास, आपके पास flight ticket हो गया Bangladesh जाने का, कोविड टेस्ट रिपोर्ट हो गया, ओके। और आपको क्या चाहिए? Hotel booking. Hotel booking आपको Bangladesh में रहना है आपको पंद्रह दिन, तो उसके लिए चाहिए। वो आप कहीं से भी ऑनलाइन बुक कर सकते हैं। अगोडा हो गया, बुकिंग डॉट कॉम, मैं कुछ लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। बुकिंग करना ज़रूरी है, जैसा इन्होंने बताया है, कई बार इमिग्रेशन में पूछते हैं। और आप बुकिंग करते समय इस बात का ध्यान रखिएगा कि पे एट Hotel वाला सेलेक्ट कीजिएगा, ताकि आपका रिस्क जो है वो कम हो, रिस्क है ना, रिस्क कम हो। तो आपके पास Visa हो गया, आपके पास में flight tickets हो गए Bangladesh जाने के, आपके पास कोविड रिपोर्ट हो गया, आपके पास Hotel बुकिंग हो गया, ओके। और आपको अभी Saudi भी जाना है तो Saudi का टिकट भी पहले आप बुक करके चले जाइए ताकि प्राइस आपको अच्छा मिले। देख लीजिएगा कौन सा है। Bangladesh से Saudi Arabia जाने का टिकट आप पंद्रह दिन बाद का बुक कर सकते हैं। तो आ, ये जो भाई है ये कतर एयरवेज से गए थे। ओके, अभी मैं थोड़ी देर पहले कतर एयरलाइंस का प्राइसेस देख रहा था, तो अगर आप रियाद आना चाहते हैं तो महंगा आपको टिकट मिलेगा, अगर आप दमाम आना चाहते हैं तो चौदह सौ पंद्रह सौ रियाल का टिकट है। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए कौन सा आपको फीसिबल पड़ता है। तो आपने टिकट भी ले लिया Bangladesh से Saudi Arabia का। ओके, अब आपके साथ मैं आपको मैं बताऊं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जब आप एयरपोर्ट अगर आप जा रहे हैं। ओके, India से अगर आप Bangladesh जा रहे हो तो एयरपोर्ट जाने से पहले आपके हाथ में कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। आपके पासपोर्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप अच्छे से समझ लीजिएगा। पासपोर्ट होने चाहिए आपके पास, आपके पास होना चाहिए flight tickets from India to Bangladesh और Bangladesh से Saudi Arabia का तीसरा डॉक्यूमेंट। ओके, चौथा आपके पास कोविड रिपोर्ट का प्रिंट आउट होना चाहिए। पांचवा आपके पास होना चाहिए Hotel बुकिंग। ओके, छठा आपके पास होना चाहिए exit re entry visa Saudi Arabia का वैलिड वाला। ओके, और आपके पास अगर इकामा है तो उसका कॉपी भी आप रख लीजिएगा। तो ये सारे आपके पास डॉक्यूमेंट हो गए। आप जाइए एयरपोर्ट में, flight में बैठिए, आपका इमिग्रेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। हो सकता है कि आपको एयरपोर्ट में कुछ फॉर्म्स फिलअप करने दे, तो सारी डिटेल्स हो गई, आप भर दीजिएगा। पेन अपने साथ ज़रूर ले जाइएगा। इसके बाद आप जब Bangladesh पहुंचेंगे, वहाँ भी इमिग्रेशन से आपसे जो भी पूछेगा आपसे उसको बताइएगा, क्योंकि कोई छुपाने वाली बात तो है नहीं। इसके बाद Hotel में चले जाइएगा, Hotel बुकिंग तो है ही आपके पास। ओके, Hotel में जाइए वहाँ पे, और hotels भी मतलब ज़्यादा महंगा नहीं है, 800-900 इंडियन करेंसी में आपको मिल जाएगा, 600 जैसा आप ढूंढेंगे वैसा आपको मिल जाएगा। वहाँ पे जाइए आप और इसके बाद आप अपना Hotel में रुकिए। इसके बाद जब आप Bangladesh में होंगे तो आपका एक काम पेंडिंग रह जाएगा, जो कि है कोविड टेस्ट। Bangladesh से अगर आप जाएंगे तो एनओसी का रिक्वायरमेंट नहीं है। कई लोग मुझसे पूछे थे कि एनओसी का रिक्वायरमेंट है, बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो आपको बस एक काम करना है, कोविड टेस्ट। वो कोविड टेस्ट कब करेंगे, जैसे ही आपका flight है, मान लीजिए परसों का flight है तो कल शाम में जाके आप कर लीजिए, या फिर दो दिन पहले या एक दिन पहले आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। ये पंद्रह दिन में आप ढूंढ लीजिए कि कौन सा लैब है, आपको कहाँ पे करवाना है, कितने दूर है। ओके, मैं अप्रूव जो लैब है Bangladesh में उसका लिस्ट भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जो ये भाई है उन्होंने करवाया था कोई लैब से। ओके, और ओके हाँ, और ये जो रिपोर्ट है ये आप कहीं से भी ले सकते हैं, गवर्नमेंट का वेबसाइट में आपको बता देगा, जहाँ पे आप टेस्ट करवाने जाएंगे वहाँ पे आपको बता देगा कि रिपोर्ट कहाँ से मिलना है, वहाँ से आप डाउनलोड करके ले सकते हैं। और जो वहाँ पे Bangladesh में जो कोविड टेस्ट होगा उसका कॉस्ट थोड़ा सा ज़्यादा है, तीन हज़ार से चार हज़ार Bangladesh टका। एक रुपया जो है वो Bangladesh का लगभग वन पॉइंट वन सिक्स Bangladesh टका है, मैंने सुबह में चेक किया था। तो ये कन्वर्जन रेट है। ऐसे मैंने आपको वीडियो के एंड में सारे बजट का एक एस्टिमेशन दे दूंगा। तो जब आप Bangladesh में होंगे तो आप कोविड टेस्ट करवा लीजिएगा, रिपोर्ट ले लीजिए, ठीक है। तो आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स वही जो मैं आपको शुरुआत में बताए थे। एयरपोर्ट में जाइए, जब आप एयरपोर्ट में जाएंगे तो आपके पास में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जब आप एयरपोर्ट जाएंगे, Bangladesh के एयरपोर्ट Saudi आने से पहले। आपके पास पासपोर्ट होने चाहिए, आपके पास कोविड रिपोर्ट के प्रिंट आउट होने चाहिए, आपके पास एग्जिट री एंट्री Visa होना चाहिए, Visa का कॉपी होना चाहिए, ठीक है। ये तीन डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए और इकामा का भी कॉपी एक रख लीजिएगा, पता नहीं कब कौन क्या पूछता है, ओके। और जो आपके पास वहाँ में जैसे ही आप जाएंगे एयरपोर्ट में तो कई जगह स्टम्प लगाना पड़ता है आपको, ओके। कोरोना रिपोर्ट में इन्होंने कहा है कि D G H S, D G H S कोई काउंटर होता है, आप जाओगे जाएंगे एयरपोर्ट में पता चल जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग वहाँ पे स्टम्प लगवा रहे होंगे। तो कोरोना के जो रिपोर्ट है उसमें आपको स्टम्प भी लगवाना पड़ता है, वो आपको वहाँ पे दे दिया जाएगा, ओके। अब मैं आपको <clears throat> क्विकली बता देता हूँ, डॉक्यूमेंट शेयर कर देता हूँ जो मैंने आपको प्रॉमिस करा था। अभी मैंने शायद कुछ नहीं छोड़ा है, अगर कुछ छोड़ा भी है तो आप लोग पूछिएगा, मैं आपको कमेंट में बता दूंगा। अब डॉक्यूमेंट शेयर करता हूँ। ये देखिए उनका बोर्डिंग पास सात तारीख का है, सात मार्च को वो travel कर रहे थे, कहाँ से? कोलकाता से, ओके, कोलकाता से travel कर रहे थे Bangladesh का, <clears throat> सात तारीख को करे थे। इसके बाद वो पहुंच गए वहाँ पे सात तारीख को Bangladesh में, और फिर वहाँ से Bangladesh से ट्वेंटी थर्ड को वो निकले थे कतर एयरलाइंस से, ओके, और ट्वेंटी फोर्थ को वो पहुंच गए रियाद, वाया दोहा होके आए थे, तो वहाँ पे ओवर ओवरनाइट स्टे था, तो वहाँ पे पहुँच गए। बट जब वो Saudi Arabia पहुँच गए तो उनके पासपोर्ट में स्टम्प हुआ, जो आप देखना चाहेंगे, ओके। पहला स्टम्प जो है उनका वो है अराइवल Bangladesh में। इसके बाद Bangladesh से वो ट्वेंटी थर्ड को निकले थे, सात तारीख को वो पहुँचे थे, ट्वेंटी थर्ड को वो निकले वहाँ से, और Saudi का स्टम्प भी वहाँ पे है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो स्टम्प है ये उस दिन का ही है जब वो Saudi Arabia पहुँचे होंगे। तो मैंने आपको सारे डिटेल्स बता दिए हैं Bangladesh से। प्लान कीजिए और आने का डिसीज़न लीजिए। आपको मैं और एक बात बता दूं, जिनका Visa ज़्यादा दिन हो गया है उनका Visa एक्सटेंड करने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो जल्द से जल्द प्लान कीजिए। flight का कोई पता नहीं है कब खुलेगा नहीं खुलेगा, और जब भी आप प्लान करेंगे एक सीक्वेंस में प्लान कीजिए, बीच बीच से सोचेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होंगे, ठीक है। तो चलिए अपना ख्याल रखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो अभी भी आना चाहते हैं और डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। मैं फिर जल्द ही कोई नया कंट्री ढूंढूंगा या फिर कोई नए updates आपके साथ लेके आऊँगा। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you very much, take care.